So what's up guys, welcome to financial funda. आज के इस वीडियो में हम एक और कोर्सेरा के ऊपर गूगल का प्रोफेशनल सर्टिफिकेट रिव्यू कर रहे हैं। एंड आपको पता ही है, मैं वही सर्टिफिकेट्स रिव्यू कर रहा हूँ जिनको मैं प्रोफेशनल कैपेसिटी में एक्चुअली रिव्यू कर सकूं, चाहे मैंने करियर में वो चीज़ें की हैं या कर रहा हूं, सो that आपको बेस्ट इन्फॉर्मेशन मिले, ना कि सिर्फ एक कोई फालतू सा यूट्यूब वीडियो मिले, राइट। सो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं गूगल के डेटा एनालिटिक्स के करियर सर्टिफिकेट की। एंड वो सर्टिफिकेट में मैं थोड़ा सा आपको क्विक बैकग्राउंड दे देता हूँ अगर आप चैनल में नए हैं, स्पेशली अगर आप इस सीरीज़ में नए हैं तो आपको पता लग जाएगा कि मैं जब इस सर्टिफिकेट पूरे कोर्स की बात कर रहा हूँ, एक कोर्स नहीं है, कलेक्शन ऑफ कोर्सेज है, तो इस सर्टिफिकेट की बात कर रहा हूँ तो मैं किस तरफ से आ रहा हूँ सो that आपको थोड़ा सा बेटर वहाँ पे इन्फॉर्मेशन मिल पाए। तो मैं मार्केटिंग साइड से आता हूँ पिछले सात साल, सो मेरा मेरे पास Masters भी है International Business And Marketing में, सो मुझे वो वाला आइडिया भी है थोड़ा सा। बट मार्केटिंग की जब हम बात करें, स्पेशली ऑनलाइन मार्केटिंग की, आज की डेट में मार्केटिंग ऐसी हो गई है कि if not almost hundred percent of the decisions, at least eighty to ninety percent of the decisions वो डेटा पे डिपेंड करते हैं। एंड डेटा हम देखते हैं एंड देखते हैं कि क्या काम कर रहा है क्या नहीं कर रहा। So we look at data, we visualize things and then उसके बेस पे हम आगे का डिसीजन लेते हैं। तो फॉर एग्जांपल अभी रिसेंट अगर मैं बात करूँ तो जनवरी में जैसे हम लोग एक कैंपेन टेस्ट कर रहे थे विद अ कंपनी जिसके साथ मैं काम कर रहा था, तो वहाँ पे अगर हम मुझे कुछ टेस्ट करना है, लेट से मेरे पास दस हेडलाइंस हैं एंड मुझे वो हेडलाइंस टेस्ट करनी है एंड उनके साथ मेरे पास ग्राफिक्स है जो मुझे टेस्ट करवाने हैं। सो वो टेस्ट का वहाँ हर कंपनी का अपना अपना एसओपी होता है। इस केस में ऐसा था कि यार तीन से पाँच दिन का टेस्ट चलेगा और दो हज़ार डॉलर का हमारा टेस्ट होगा। दो हज़ार डॉलर जब स्पेंड हो जाएगा उसके बाद हम वहाँ पे वापस जाएंगे, डेटा देखेंगे क्या चला क्या नहीं चला, उसके बेस पे आगे का काम करेंगे। तो वो जो डेटा एनालिटिक्स का डैशबोर्ड है पार्ट, वो गूगल के बैकएंड पे मिल गया हमको गूगल एड्स के थ्रू। यूट्यूब की अगर बात करें तो सोलह सौ से ज़्यादा वीडियोज़ मैंने पब्लिश किए हैं, बट then उनको वीडियोज़ को ऑप्टिमाइज करना है। ये मेरे चैनल्स की बात कर रहा हूँ, मैंने इसके अलावा छः लाख सब से लेके छः मिलियन सब्स वाले चैनल्स के साथ भी काम किया है, from an SEO view point, from also looking at content strategy, क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा। तो यहाँ पे यूट्यूब मुझे जो है डैशबोर्ड दे देता है। तो इस तरह की सर्टिफिकेशन में एक फ़ायदा ये हो जाता है कि आपको पहली बात तो आपको समझ में आएगा कि डेटा को देखना कैसे है एंड उसके ऊपर काम कैसे करना है। फिर ये तो मुझे बने बनाए डैशबोर्ड मिल रहे हैं, अगर आपको खुद का डैशबोर्ड बनाना है, क्लाइंट के लिए बनाना है, आप जिस कंपनी में काम कर रहे हैं उनके लिए बनाना है, उसके लिए ऐसा नहीं कर सकते कि आपने डेटा कहीं से भी पकड़ा और कर लिया। यूट्यूब क्यों अच्छा डैशबोर्ड दे सकता है? क्योंकि यूट्यूब के पास खुद का डेटा का सोर्स है, राइट। वो वीडियो में क्या हो रहा है, यूट्यूब के पास बेस्ट इन्फॉर्मेशन है, फर्स्ट हैंड सोर्स। जब कंपनीज में हम काम करते हैं ना, तो कभी कभी डेटा का सेट किसी और से मिला होता है, किसी और ने भेजा होता है अपना डेटा। अब उसमें कुछ चीज़ें क्लीन, जिसको बोलते हैं क्लीन डेटा, तो वो शायद ना हो, कुछ गड़बड़ हो, कुछ फील्ड मिसिंग हो, कहीं गलत ही इंफॉर्मेशन हो, कोई ऊपर नीचे हो गया हो, तो वो सारी चीज़ों को पहले उस पर काम करना पड़ता है, डेटा को प्रिपेयर करना पड़ता है, उसके बाद उस पर आगे का काम होता है एंड फिर वो डैशबोर्ड जो है आगे पास होते हैं एंड आपकी रिपोर्ट्स आगे पास होती हैं, उसके बेस पे आप डिसीजंस भी ले सकते हो। सो फॉर एग्जांपल अगर आपको एक स्पेसिफिक ट्रेंड दिख रहा है किसी भी डेटा के पूरे, आपके पास एक डेटा सेट आ गया, आप में आपको उसमें से एक ट्रेंड दिख गया, अब वो ट्रेंड के बेस पे वो बिजनेस डिसीजन ले सकता है। तो ये डेटा किसी भी फॉर्म में आ सकता है, लोगों के फॉर्म में, कस्टमर्स कौन है उसके फॉर्म में, या प्रोडक्ट के फॉर्म में। अब वो सारी चीज़ों पे जब काम करना है तो आपको डेटा एनालिटिक्स की जरूरत पड़ती है, डेटा एनालिटिक्स समझ में आने की जरूरत पड़ती है। फॉर्चुनेटली मैं मैं क्रिप्टो साइड पे भी जब ऑन चेन एनालिसिस कर रहा हूँ तो lot of it is data, lot of it involve SQL. So मुझे वो थोड़ा सा फायदा हो जाता है कि यार इसी ऐसी चीज़ जो मैंने कोर्स किया है मुझे उसका भी फायदा हो जाता है। तो मैं I have gone through this and मैं आपको दो तीन इनपुट्स यहाँ पे देना चाहता था एंड मैं आंसर तो पहले ही कर देता हूँ। अगर आप बिल्कुल नए हैं डेटा एनालिटिक्स के फील्ड में एंड आप घुसना चाहते हैं इस फील्ड में, इस सर्टिफिकेट के इस सर्टिफिकेट के जो गूगल का डेटा एनालिटिक्स का प्रोफेशनल सर्टिफिकेट है, इसके पहले दो या तीन कोर्सेज, तीन भी नहीं I think पहले दो, मोटा मोटा जितना मुझे याद है, पहले दो कोर्सेज आप अगर फ्री में कर लेंगे, पैसा मत पे करें, फ्री कर लेंगे, आपको एग्जैक्टली पता लग जाएगा कि डेटा एनालिटिक्स वाले लोग करते क्या हैं, उनको क्या जरूरत है। एंड यही कोर्सेज जो हैं बाय the way YouTube में भी वीडियोस की तरह अपलोडेड है जगह जगह पे, तो वैसे भी फ्री हैं, तो वीडियोस से आपको आइडिया आ जाएगा। पहले दो कोर्सेज में कुछ भी नहीं है सीखने वाला, एंड सीखने वाला as in actual technical knowledge data analytics की कुछ भी नहीं है। इट इज़ ऑल अबाउट कि डेटा एनालिटिक्स वाले जो प्रोफेशनल्स होते हैं वो लाइफ में क्या करते हैं, उनका काम क्या होता है, उनके काम का कंपनीज को फ़ायदा क्या होता है। सो, ये दो चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। तो अगर आप बिल्कुल नए हैं, आप देखना चाहते हैं, आप समझ सोच रहे हैं करूं नहीं करूं, डेटा एनालिटिक्स साइड पर जाऊं नहीं जाऊं, तो this is going to be your in, right. अब मुझे फ़ायदा ये होता था कि मेरी एक बहन जो है वो डेटा एनालिस्ट है एंड वो एक यूएस की कंपनी के साथ काम करती है, एंड दूसरी वो डेटा साइंटिस्ट है जो कि फ्रैक्टल नाम की कंपनी के साथ काम करती है, एंड वो अभी सीनियर रोल में है वहाँ पे। सो, मेरा जो बैक एंड फोर्थ है, मुझे बहुत सारा डेटा करियर रिलेटेड इन्फो उन दोनों से मिल गया। तो मुझे वो कोर्सेज का ऐसा नहीं था कि जब मैं स्टार्ट करा तो मुझे ज़्यादा ज़रूरत थी, प्लस मैं मार्केटिंग एनालिटिक्स साइड पर काफ़ी टाइम से इन्वॉल्व था। अगर आप specific specifically specifically marketing analytics side पर जाना चाहते हैं तो फेसबुक का भी एक कोर्स है, उसको भी मैं आने वाले टाइम में रिव्यू करने वाला हूँ, उसका भी मैं पार्ट लेने वाला हूँ। दिस इज़ चीप, पहली बात तो ये इतना महंगा नहीं है। अगर आप इसको प्रोफेशनल सर्टिफिकेट को करना चाहते हैं दो से तीन महीने में आप करें, इसको ज़्यादा टाइम मत दें, बिकॉज फाइनली ये भी बात है ना, आप पर मंथ पे कर रहे हैं तो आप जितना ज़्यादा टाइम लेंगे उतना आपको पेमेंट भी ज़्यादा करना पड़ेगा। तो तीन चार हज़ार रुपये में आपको ये पूरा का पूरा सर्टिफिकेट आप करके, जैसे पंजाबी बोलते हैं, करके परा मारे, सो उखाड़ दो करके बात ख़त्म करो, राइट। तो वो बेसिकली सीन है। अब अगर मैं इसके इंडिविजुअल सर्टिफिकेट्स की बात करूं जो इसके अंदर कोर्सेज आते हैं, उसमें एक जो मुझे मल्टीपल यूट्यूबर्स ने भी जिस पॉइंट पे टच किया है, एज वेल एज डेटा वाले बाकी के लोगों ने भी टच किया है, वो ये है दोस्तों कि यहाँ पे आर लैंग्वेज यूज़ हो रही है, ना कि पाइथन। अब अगर मेरा एक्सपीरियंस पाइथन का 2014 का है एंड So I I knew that, तो मुझे ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आई। But point is R is not the industry standard. Google वालों ने आर क्यों इंक्लूड किया है, कुछ लोग श्योर हैं कुछ नहीं है। गूगल वालों का इसमें कहना ऐसा था कि आर एक better beginner friendly data analytics based language है, which I think partly makes sense, right. SQL तो आपको वैसे भी करना ही करना है, तो आर आप करने के बाद इसके अलावा एक पाइथन का कोर्स भी ले सकते हैं, वो फ्री ले लें, उसमें आपको सर्टिफिकेट लेने का मेरे हिसाब से जरूरत नहीं है, या यूडमी का पाइथन का कोर्स ले लें, and that is going to be more than enough आपके लिए, क्योंकि आपको आर ऑलरेडी पता होगा एंड पाइथन थोड़ी ज़्यादा वाइडली यूज्ड है आर से, राइट। इसलिए काफ़ी सारे लोग कंफ्यूज थे, but I think this course is still fine. इसमें इसके अगर आप ऐसा बोलते हो कि यार पाइथन है नहीं है इसमें, इसलिए मैं आर है इसलिए मैं ये कोर्स नहीं करना चाहता या चाहती, तो I think that is the wrong type of decision making strategy, तो वो मत करें। I think this is completely fine. अगर आप सच में फिर अब नहीं करना चाहते तो आईबीएम का डेटा साइंस का सर्टिफिकेशन है जो मैंने यहाँ पे किया है कोर्सेरा पे, वो भी आप देख सकते हैं। वो मुझे उतना इंटरैक्टिव या उतना 2022 2023 लेवल नहीं लगा। लेवल मतलब in terms of production, in terms of how things are happening, वो मुझे थोड़ा गूगल वाला बेटर लगा है पर्सनली। तो आप राइट फ्रॉम डेटा को प्रिपेयर करना है, पहले तो दो इंट्रोडक्शन हो गए, फिर उसके बाद डेटा को प्रिपेयर करने से लेकर उसको, जैसे मैं डेटा क्लीनिंग की बात कर रहा था तो रैंगलिंग वगैरह, वो सारी चीज़ें आपको जो है यहाँ पे सीखने को मिल जाएंगी। उसके बाद SQL, and I think SQL के बाद then you get into data visualization वाले part, and visualization is how the data will actually get pass to your manager या क्लाइंट, क्योंकि क्लाइंट आप उसको डेटा एक एक्सेल शीट को क्लीन करके थोड़ी भेज दोगे उसको, राइट, या जो भी आपका डेटा सेट है उसको क्लीन करके नहीं भेज दोगे, राइट। Could be Excel, अगर बहुत ही बड़ा है तो एक्सेल कभी कभी छोटा पड़ जाता है, so there are other programs that are used. तो सीक्वल uh, वगैरह से आप डेटा पुल कर सकते हो, एंड then जो पावर बीआई है, टैबलो है, ऐसे अलग अलग टूल्स हैं। तो यहाँ पे in this case they go over Tableau, तो आपको वो फिर विजुअलाइजेशन टेक्निक्स यहाँ पे आएंगी कि कैसे डेटा को पकड़ना है, उसको एक ईजी कंज्यूमेबल फॉर्म में यहाँ पे प्रोड्यूस करना है। तो जो पाई चार्ट हो गया is a great example of data visualization point, right. Pie chart का डेटा मैं आपको ऐसी दे दूं तो आप खुद नहीं कैलकुलेट कर सकते, बट मैं अगर आपको उसके सामने पाई चार्ट दिखा दूं कि इतने परसेंट लोग ये कर रहे हैं, इतने परसेंट लोग ये कर रहे हैं, वो एक डेटा विजुअलाइजेशन टेक्निक है। उसके बाद फिर प्रोग्रामिंग में आ जाते हैं, एंड फास्ट में फास्ट लास्ट में इनकी एक क्विक फास्ट वाली केस स्टडी आ जाती है। Now I do think it is worth it for people जो नए घुस रहे हैं इस तरफ, हंड्रेड परसेंट I don't think आपको ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत है अगर आप uh, uh, अगर आप नए घुस रहे हैं डेटा एनालिटिक्स साइड पे, एंड अगर आप श्योर नहीं है, I think it is cheap enough कि आप ट्राई कर सकते हैं। एडिशनली अगर आप बात करें हम कि इस कोर्स के अंदर या रादर इस कोर्स को अगर दूसरों से कंपेयर करना है, फॉर एग्जांपल आईबीएम, तो आईबीएम डेटा साइंस वाला जो है, जितने मैंने डेटा एनालिस्ट लोगों से बात की उनका कहना है कि ये जो रादर आईबीएम वाला जो कोर्स है वो इंडस्ट्री स्टैंडर्ड बन चुका है, वो काफ़ी सारे लोग लेते हैं, इन इवन वो लोग जो ऑलरेडी इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं, जिनके पास कंप्यूटर बेस्ड डिग्रीज हैं या डेटा रिलेटेड डिग्रीज हैं, वो लोग भी वो IBM का सर्टिफिकेशन लेते हैं just because it is it is extensive enough. तो वो भी आप कंसिडर ज़रूर कर सकते हैं अगर आप करना चाहें, but I do think this makes more sense अगर आप नए हैं। क्या ये अकेला आपको नौकरी दिलाएगा? The answer is no. कोई भी कोर्सेरा का कोर्स अकेला आपको नौकरी नहीं दिलवा सकता, मैंने आपके साथ बहुत बार शेयर किया है। ये करने के बाद थोड़ा यूट्यूब पे जाए, गूगल पे जाए, देखें कि data analytics related best projects कौन से होते हैं जो आपके पोर्टफोलियो में होने चाहिए। Once you have that then you can start reaching out to companies, चाहे आप उनके जॉब पोर्टल से अप्लाई करें, चाहे आप उनको कोल्ड ईमेल भेजें। I think cold email works really really well to get you that introduction, specially with startup. Startups usually इस तरह का रिस्क लेने के लिए तैयार होते हैं विद पीपल। तो उसमें आप एक इंटरेस्टिंग चीज़ ये कर सकते हैं कि आप ये कोर्स करने के बाद एक इंटर्नशिप कर लें। अगर आपको पाँच छः साल का ऑफिस लाइफ वर्क एक्सपीरियंस भी है तो भी एक डेटा रिलेटेड इंटर्नशिप आप कर लें, तीन महीने की इंटर्नशिप कर लें, अनपेड हो लो पेड हो डज not matter. उससे आपको पता लग जाएगा कि एक्चुअल प्रोफेशनल सेंस में कैसे ये सारा जो इन्फॉर्मेशन है उसको यूज़ किया जा रहा है, एज वेल एज आपको पता लग जाएगा कि टेक स्टैक क्या यूज़ हो रहा है। For example R is an exception here, maximum companies जो है वो पाइथन यहाँ पे यूज़ करना पसंद करती हैं, तो आपको वो थोड़ा सा यहाँ पे फायदा हो जाएगा because you will get to know all of that as well. So very very quick update on this thing. इसके अलावा एज सच जितने लोगों से मैं बात कर रहा हूँ they are fine with it. जो इंडस्ट्री वाले लोग हैं they are okay with it as well कि यार ठीक है Google Data Analytics गूगल वालों का कोर्स है, उन्होंने अच्छे से स्ट्रक्चर बनाया है, गूगल के एम्प्लॉयज़ इसको पढ़ा रहे हैं, तो they are fine with it and they will consider you if you have this on your resume in general. अगर आप फ्रेशर की तरह अप्लाई कर रहे हैं, सीनियर पोजीशन में इसके साथ ऑफकोर्स आप नहीं अप्लाई कर सकते, बट अगर आप एज अ फ्रेशर किसी डेटा एनालिस्ट रोल में अप्लाई कर रहे हैं या मार्केटिंग एनालिस्ट रोल में अप्लाई कर रहे हैं तो आपका रिज्यूमे उठ ज़रूर जाएगा, स्पेशली अगर आपने अच्छे प्रोजेक्ट्स को शेयर किया है उनके साथ। तो that is going to be the main thing more than this certificate. अगर आप प्रोजेक्ट्स अच्छे शेयर कर सकें वो एक बड़ा डिसीजन मेकिंग फैक्टर हो जाता है to get you into that interview, जहाँ पे फिर आपसे क्वेश्चंस पूछे जा सकें, आपकी एक्चुअल नॉलेज चेक करने के लिए आपको एक टेक्निकल जो है चैलेंज दे सकते हैं या असाइनमेंट दे सकते हैं कि यार ये डेटा सेट है, इसमें ये ये चीज़ें करके हमको दिखा दो या बताओ आप कैसे इस प्रॉब्लम को सॉल्व करोगे। तो वो लेवल तक या वो पॉइंट तक पहुंचने के लिए this course can definitely help you and I think it is cheap enough. अगर आप एक्सपेरिमेंट करना चाहते हैं डेटा एनालिटिक्स वाली साइड पे, आपको फॉर एग्जाम्पल मेरी तरह मार्केटिंग का एक्सपीरियंस है एंड आप डेटा साइड पर जाना चाहते हैं या मार्केटिंग एनालिटिक्स साइड पर जाना चाहते हैं, ग्रेट ग्रेट चॉइस। एंड अगर आप ऑलरेडी एम्प्लॉयड हैं, मोस्ट प्रोबेबली आपकी कंपनी ये कोर्स आपके लिए स्पॉन्सर कर सकती है, तो make sure to ask them, because मेरे केस में मुझे वो फ़ायदा हो जाता था, राइट। अब तो मैं फ्रीलांस कर रहा हूँ, तो अब खुद ही की जेब से जाना है, बट पहले हर कंपनी का बजट है, जितने कंपनीज के साथ मैंने काम किया सबका एक लर्निंग बजट जो है वो रहा है। So this can help you with that as well. So that's it guys, ये था बहुत ही क्विक अपडेट और rather quick review of the Google Data Analytics course on Coursera. Do let me know कि आपके कुछ क्वेश्चंस हैं स्पेसिफिक जो मैं मेरे जान पहचान वालों को पूछ के आपके लिए आंसर करवा सकता हूं अगर डेटा Science and data analyst related अगर करियर क्वेश्चंस हैं आपके, and I can also with time maybe see कि अगर मैं मेरी किसी मेरी बहनों में से किसी एक को यहाँ पे चैनल पे भी ला सकूँ टू आंसर these questions, अगर बहुत सारे लोगों के क्वेश्चंस आते हैं तो। With that guys I will set off the video. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।